तो आज देके आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही खुबसुरत और प्यारा साथ थाल पोस का डिजाइन बिलको यूनीक पैटन पर फिश पैटन पर बना हुआ है बहुत ही खुबसुरत से डिजाइन है मैंने इसे दो कलर में बनाया है अभी मैं आपको इसे पूरा खोल के दिखाओंगी बट उससे पहले मैं आपको बता दू कि इसमें कितनी उन लगी है और मैंने किस क्रॉशा नंबर से बनाया है तो इसमें मैंने यूज की है ओस्वाल माइक्रो की वूल जो की 3 प्लाई की वूल होती है और बनाया है मैंने इसे 3.5 mm की क्रॉशा होक्स मीन्स इसे रेडी करने में तो आप अब भी अगर 3 प्लाई की वूल लेते हैं और 3.5 mm की क्रॉशा होक्स से अगर आप इसे बनाएंगे तो आपका भी इतना ही लगभग उन लगेगा जिसमें बिंक कलर की उन ज्यादा लगी है और वाइट कलर की उन मुझे इसमें कम लगी है मिन यहां की जैन आप अगर मैं ने आपको बताया है आप भी सेम वैसा ही बनाते हैं तो आपका भी योओ सोरत सा डिजाइन है तो अगर व्हाहत ना चाहते हैं तो बनानाि तो बढ़ नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे तो चले फिर स्टार्ट कर लेते हैं आज का अपना ये वीडियो सबसे पहले यहां हमें दस चेन बना लेनी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस दस चेन बना कि जो फर्श नूमबर वाली चेन है इसमें अपने वक को हमें स्लिप स्टिस से आड़ कर देना है तीन चेन बनाएंगे एक, दो, तीन और ये होगी हमारी पहली डबर क्रॉश्या लूप लेंगे और अगेन इसी होल से डालेंगे डबर क्रॉश्या बनाना इस्टार्ट करेंगे इस होल में टोटल हमें 22 डबर क्रॉश्या बनानी है 22, तीन चेन पहली डबर क्रॉश्या हो गई, दो और बना ली तीन हो गई चार पांच छे इस तरह से टोटल 22 डबर क्रोशा बनाके रेडि करेंगे तो यहां टोटल 22 डबर क्रोशा बनाके रेडि कर ली अब वर्क के एंड में एक, दो, तीन जो थर्ड नमबर वाली चेन है इसमें अपने वर्क को एड़ कर दिना है स्लिप्स्टी से एड करेंगे फिर से तीन चेन बनाएंगे एक, दो, तीन तीन चेन यह पहली डबर क्रोशा में बन गई दूसरी डबर क्रोशा में डालेंगे और एक डबर क्रोशा बना लेंगे दो डबर क्रोशा बनके रेडि हो गई दो चेन बनाएंगे इसमें बाद 2 चेन का सुबसुर दे देना है। थिक्ति कैंड़ेंड़े, फिर से सुबसुनि बनायेंके लीक जा इसके Adventure 1, 2 को और वाने जाएगे तो बीच में 2 चेन काम सुप्पामिशा बनायेंगें एक भी डुबबक्रोशा इसकिप नहीं करनी है टोटल 22 डुबबक्रोशा ही बनेगी हर दो डुबबक्रोशा के बाद दो चेन का स्पेस देते हुए इस पूरे राउंड को ओबर करना है बाद में दो चेन मनाएंगे और अगें थर्ड नमर वाली चेन में अपने वाद को स्लिफ्टिज से एड़ कर लेंगे next वाली जो double crochet है, उसमें एक step stitch बनाएंगे और जो बीच में दो chain का space है, इसमें एक single crochet बनाएंगे single crochet बनाके, 5 chain मनानी है, 1, 2, 3, 4, 5 5 chain, next वाला जो 2 chain का space है, इसमें आएंगे, और एक single crochet से इस 5 chain को add कर देंगे again 5 chain, 1, 2, 3, 4, 5 नेक्स वाला दो चेन के स्पेस में सिंगल क्रोशा से एड करेंगे, फिर से पांच चेन, एक, दो, तीन, चार, पांच, और नेक्स दो चेन के स्पेस में एड करतेंगे, सेम प्रोसेस को repeat करेंगे और round को over करेंगे work end में 5 chain बनाई और जहां पे start किया था ये single crochet है इसमें slip stitch से last वाली 5 chain के space को add कर दिंगे एक slip stitch बना के 5 chain का जो space है इसमें आएंगे 1, 2, 3, 3 chain पहली double crochet हो गए सेम इसी chain space में 4 और double crochet बनाएंगे total हमें 5 बना के ready करनी है एक chain space में 4 और 5 तीन chain को मिलाते हुए 5 double crochet 1, 2, 3, 4, 5 कोई chain space बीच में नहीं देना है direct आपको जो next 5 chain का दूसरा वाला जो 5 chain का space है इसमें बना लेनी है 5 double crochet एक दो तीन चार पांच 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 पांट बाक रोश्या हो गई अगें थर्ड वाले में आएंगे और पांच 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 बाक रोश्या इसमें बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और पांच, सेम प्रोसेस को रिपीट करेंगे और सब में ऐसे ही पांच पांच डॉबर क्रोशा बना के रेडी करेंगे वरकेंड में थर्ड नमबर वाली चेन में डालेंगे और एड कर देंगे अगें एक, दो, तीन, जो फर्ड नमबर डॉबर क्रोशा है उसमें तीन चेन मीन्स ट्रेंट, एक डॉबर क्रोशा बन गई, दूसरी वाली में भी एक डॉबर क्रोशा और जो थर्ड नमबर की डबाक्रोशा है इसमें बना लेंगे दो डबाक्रोशा एक और दो फोर्थ नमबर वाली में भी एक डबाक्रोशा और फिफ्थ नमबर वाली में भी एक डबाक्रोशा तो एक set में पांच डबाख्रोश थी सब में एक एक बनानी है दो में एक बनाएंगे तीसरी में दो बनाएंगे और चौती और पांच भी में एक एक बनाएंगे बीच में एक chain का इस फेज देंगे अब फिर से अब दूसरा set इस्टार्ट हो गया है तो पहली में एक डबा क्रोशा, सेकंड में भी एक डबा क्रोशा और जो थर्ड डबा क्रोशा है इसमें बना लेनी है दो डबा क्रोशा एक और दो फोर्थ वाली में भी चुक्षा अ फिव्थ वन में इंक नवा क्राशय ऊके है तो यहां पैं आप च्छेथ लपक्राशया बनके रेड़ी हो रहे हैं एक सेट में छेथ अपलशसा है फिर से एक चे और अगेन अब सेट में सेम को करेंगे सेम प्रॉस्थ को ही रिपीट करेंगे और इस राउंड को भी पूरा ऐसे ही ओबर करेंगे का कि बाट के अड़ में str saves अब करेंगे एक च्छीद अबे मुनर वाली चैन में अपने वग गर कर दिंगे सिर्ट से तीन में एक डबाक्रोशा बना ली है और जो फोर्थ नमबर वाला है इसमें बना लेंगे दो डबाक्रोशा एक सेम इसी प्लेस से फिर से डालेंगे और दो ठीक है फोर्थ नमबर वाली में हमें दो बनानी है फिफ्ट वन में एक बनाएंगे शिक्स वन में भी एक और दूसा सेट बन के रड़ी हुआ फिर से बीच में दो chain का space देंगे same process को ही repeat करेंगे और इस round को भी ऐसे ही over करेंगे यहां इतना पना के ready कर लिया work के end में दो chain मना के third number वाली chain में अपने work को add कर देंगे ओके और अब यह first वाली जो double crochet है इसे skip करना है तो slip stitch बना के जो second number double crochet है इसमें आ जाएंगे first वाली में कोई work नहीं होगा दूसरी वाली में आ गए है यहां से अब तीन chain मनाएंगे यह पहली double crochet हो गई दूसरी वाली में एक बनाएंगे इसके बाद वाली में एक बनाएंगे यह हो गई fourth number और fifth total पांच double crochet बनाने टो पहली और आखरी दो double crochet skip कर देने साथ थी तो पहली और आखरी skip करेंगे तो बीच में हमारे पास पांच double crochet बचेगी तीन chain मनाएंगे और तीन chain मनाके यह जो दो chain का space है यहां पे single crochet से add कर देंगे फिर से तीन chain मनाएंगे और तीन chain मनाके first one को skip करेंगे second वाली से 5 डबाक्रोशा बनाएंगे 1, 2, 3, 4, 5 पहली skip कर दी आखरी skip कर देंगे 3 chain मनाएंगे और 3 chain मनाके यह जो 2 chain का space है यहाँ पे single crochet से add करेंगे again 3 chain मनाएंगे पहली डबाक्रोशा को skip करके दूसरी वाली से 5 दबग्रोश्या बनाएंगे, इस तरह का प्रोस्ट बनेगा, इस तरह का पैटन बनके रड़ी होगा, सेम वर्क को रिपीट करेंगे और राउंड को ऐसे ही ओवर करेंगे, वर्केंड में तीन चेन बनाएंगे, जो फर्स्ट वाली मींस, उसके बाद वाली जो दो चेन का इसपेस है, इसमें एड़ करेंगे, अगें तीन चेन मनाएंगे, थर्ड नमबर वाली चेन से अपने वर्क को एड़ करतेंगे, अगेन फर्स्ट वाली को हमें skip करना है तो slip stitch बना के second one में आएंगे और इसी से work को start करेंगे एक, दो, तीन, तीन chain मनानी है पहली और आखरी skip कर देंगे बीच में बचेगी तीन डबाग रोशा तो इन तीनों में हमें एक एक डबाग रोशा बनानी है तो first one में तीन chain मना ली और इसके बाद वाली में दो डबाग रोशा तो total तीन हो गई एक, दो, तीन तीन chain मनाएंगे यह जो पहला तीन chain का space है इसमें single crochet से add करेंगे फिर से तीन chain मनाएंगे दूसरा वाला जो तीन chain का space है इसमें add करेंगे अगें तीन chain मनाएंगे एक दूसरा को first number को skip करेंगे और बीच की तीन दूसरा में एक, दूसरा बनाएंगे एक, दो और तीन लाश्ट वाली दूसरा भी skip कर देनी है तीन chain मनाएंगे यहाँ पे दो तीन तीन chain का space है तो पहले first वाला जो 3 chain का space है इसमें add करेंगे फिर से 3 chain मनाएंगे जो second वाला 3 chain का space है इसमें add करेंगे फिर से 3 chain मनाएंगे और बीच की 3 double crochet में एक-एक double crochet बनाएंगे तो इस तरह का ये pattern बन के ready होगा ठीक है same process को ही repeat करेंगे round को over करेंगे end में workbook अपने add कर लेंगे again first वाली को skip करेंगे और जो second one है इसमें आ जाएंगे slip stitch बनाएंगे ठीक है एक, दो, तीन 3 chain as a double crochet बनाएंगे ये हमारी double crochet हो गई और अब 3 chain बनाएंगे as a space ये हमारा space हो गया जो first वाली 3 chain का space है इसमें डालेंगे और single crochet से इसे add कर देंगे कुछ इस तरीके से ठीक है एक, दो, तीन फिर से 3 chain बनाएंगे जो बीच वाला 3 chain का space है इसमें बना लेनी है 3 double crochet एक, दो और 3 जो center पहला chain space ये है दूसरा ये है, तीसरा ये है तो बीच वाला जो chain chain का space है उसमें 3 double crochet बनाएंगे फिर से बनाएंगे 3 chain और ये जो last वाला 3 chain का space है इसमें add कर देंगे एक, दो, तीन तीन chain बनाएंगे 1 double crochet को skip करेंगे second वाली में 1 double crochet बना लेंगे अके, फिर से 3 chain first वाली 3 chain के space में add करेंगे again, तीन chain बनाएंगे जो second 3 chain का space है इसमें बना लेंगे 3 double crochet एक, दो, और 3 फिर से 3 chain मनाएंगे और इसके बाद वाली 3 chain के space में add कर देंगे again 3 chain और first वाला skip करेंगे second वाले में means जो बीच वाला है इसमें 1 double crochet बना लेंगे same process को ही repeat करेंगे और इस round को भी पूरा हमें ऐसे ही over करना है ठीक है कुछ इस तरीके से यह round हमारा बनेगा ऐसे ही over करेंगे और end पर आएंगे यहां मैंने पूरा इसमें बना के ready कर लिया है और अब इसमें 3 chain मना के starting में हमने 6 chain मनाई थी 3 chain as a double crochet और 3 chain as a space तो 1,2,3 जो 3rd number वाली chain होगी इसमें slip stitch से अपने work को add कर लेंगे ठीक है इसके बाद यह वाली जो इसके बगल वाली chain है इसमें slip stitch बना के आएंगे means जो chain space का first वाला chain है उसमें आपको chain space sliftage बनानी है और इसे chain space में एक single crochet बना लेनी है एक, दो, तीन, तीन chain मनाएंगे और यह जो तीन double crochet के इधर और इधर दोनों side जो तीन तीन chain बनी है इसमें कोई work नहीं करना है इसमें आपको कुछ भी ने करना है यह ऐसे ही रहेंगी यहाँ पर आपने तीन chain बना ली यह जो तीन double crochet बनी हुई है first double crochet में एक double crochet बनाएंगे और दूसरी double crochet में भी एक double crochet बनाएंगे दो double crochet हो गई बीच में दो chain का space दे देंगे दूसरी जो डबाक्रोशा है जिसमें एक डबाक्रोशा बना चुके हैं इसी में से फिर से एक डबाक्रोशा बनाएंगे और थर्ड डबाक्रोशा में एक डबाक्रोशा बनाएंगे दो डबाक्रोशा, दो चेन और दो डबाक्रोशा कुछ इस तरह से बनानी है पहली और तीसरी में एक एक बनानी है दूसरी वाली में आपको दो बनानी है जिसमें एक डबा क्रोशा दो चेन और एक डबा क्रोशा बनेगी फिर से तीन चेन बनाएंगे और जैसा कि मैंने आपको बताए तीन डबा क्रोशा के इधर वाली जो चेन स्पेस है इसमें वर्क इसके बाद डाइरेक्ट ये वाला जो chain space है इसमें आ जाएंगे और इसे add करेंगे single crochet से फिर से 3 chain बनाएंगे और ये pattern के इधर वाले ये pattern यहाँ पे खतम हो चुका है एक double crochet बन चुकी है तो ये पूरा जो पैटल है वो पूरा हमारा खतम हो गया ठीक है इसके उपर से लेते ह इधर वाली जो chain space है इसमें आएंगे और एक single crochet से इसे add कर लेंगे अगें तीन chain मनाएंगे तीन chain मना के ये तीन double crochet है इसके इधर वाली में कोई work नहीं करना है डाइरेक्ट आपको double crochet के उपर आना है और एक double crochet बनाएंगे सेकंड वाली में एक डबक रोशा बनाएंगे दो डबक रोशा हो गई दो चेन बनाएंगे सेकंड वाली में से फिर से एक डबक रोशा बनाएंगे और एक डबक रोशा थर्ड में बनाएंगे तीन चेन तीन डबक रोशा के इधर वाली chain space में कोई work नहीं होगा इसके बाद वाला जो chain space है इसमें आ जाएंगे फिर से तीन chain बनाएंगे और एक डबक रोशा के उपर से लेते हुए उसके बाद वाली जो chain space है इसमें इसे add करेंगे तो यह देखिए यह हमारा कुछ इस तरीके से बनेगा सेम पैटर्न को repeat करेंगे और round को ऐसे ही over करेंगे अब यह देखिए कि जहां से मैंने start किया था वहाँ पे आ गई हूँ यह बीच में जो एक डबक रोशा है और इधर वाली chain पे हूँ तो इसके बीच में भी एक chain space यहां पे बन गया अब हमें work करना है यह जो चार डबक रोशा यहां पे बनी है यहां से तो इसमें जितनी भी chain बनी हुई है सब में आपको slip stitch बनाना है और जो डबक रोशा है उसमें आ जाना है ठीक है अब यह डबक रोशा है slip stitch बना के इसमें आएंगे ठीक है सारी chain में slip stitch बना ली एक दो तीन तीन chain ऐसर डबक रोशा बनाएंगे दूसरी वाली में डालेंगे एक डबक रोशा बना लेंगे दो डबक रोशा हो गई एक दो तीन चार यहां पे आप चार chain का space देना है और इधर वाली दोनों डबक रोशा में एक एक डबक रोशा बना लेनी है एक और दो एक दो तीन तीन chain मनाएंगे पैटन के इधर वाली जो chain है इसमें कोई वर्क नहीं होगा जैसे तीन double crochet के इधर वाली में कोई work नहीं हुआ था, वैसे ये वाला जो pattern है, इसके भी इस side और इस side वाले में कोई work नहीं होगा, direct ये जो pattern हमारा beach वाला खतम हुआ था, इसके उपर ये देखी गए, ये वाली chain space आई है, तीन chain की, इसमें हमें अपने work को add कर देना है, फिर double crochet, फिश में चार chain का space देंगे, इधर से एक double crochet और दूसरी double crochet, तीन chain बनाएंगे, और direct ये जो pattern हमारा खतम हुआ है, इसके उपर जो chain है, इस पे आके इसे add कर देंगे, फिर से तीन chain बनाके, सेम process को बागी के pattern में करेंगे, तो ये देखे, ये हमारा कुछ इस तरीके से ब सेम process को ही repeat करना है, और इस round को भी पूरा ऐसे ही over करना है, अगर आपको यहाँ पी जो चार chain है, वो कम लग रही है, आपको work tight लग रहा है, तो आप यहाँ की chain को 5 भी कर सकते है, इस chain को 5 कर लेंगे, तो आपका work tight हो रहा है, तो वो lose हो जाएगा, तो मैं पूरा बना लेती अब दूसरा धागा आपको उसी जगा पे add करना है, जहां से आपने पहले धागे को cut किया है, ठीक है, बट अगर आप नहीं add करना चाते हैं, उसी थर्ट से continue करना चाते हैं, तो कर सकते हैं, मैंने इसमें दूसरे थर्ट को use किया है, और अब यहाँ पे 4 chain बनाएंगे as a triple cross यह वाला work triple cross चा से होगा, दो बार loop लेना यह देखेगा, एक और दो, दो loop लेंगे और दूसरी वाली जो double cross चा है, इसमें एक, दो, तीन, तीन बार में इसे over कर देंगे, तो यहाँ पे 2 triple cross चा बनके ready होगे, फिर से 2 बार loop लेंगे, और यह जो chain space बना है, इसमें total हमें 8 triple cross चा बना के ready करनी है, सेम वैसे ही, दो बार loop लेना है, और तीन बार में इसे over करना है, ओके, टोटल यहाँ पे बीच में 8 triple cross चा बनाएंगे, तीन, और 8, 8 triple cross चा हमारी बीच में हो गए, दो triple cross चा यह जो दो double cross है, इसमें बनाएंगे, एक और दो, तो यह दिखिए, अब यहाँ पे टोटल हमारी पास 12 triple cross है, दो इधर हैं, दो इधर हैं, बीच में 8 triple cross चा बना लेंगे, अब बीच में यहाँ पे कोई work नहीं करना है, डायरेक्ट आपको यह जो दो double cross चा चा च का space था, इसी में work करना है, same work जो आपने पहले वाले set में किया है, पहले दोणों double cross है में, एक ग turn of to crochet बनाेंगे, आथ double cross चा बीच में बनानी है, एक, आठ, आठ तिपा क्रोशा और दो तिपा क्रोशा हमें इसमें बना लेनी है दोनों डबा क्रोशा में बीच में एक चेन का स्पेस दे के सेम वर्क को कंटिन्यू करना है जैसे बना रहे हैं वैसे जितने भी set बने हुए हैं सब में ऐसे ही बना के ready करना है work end में अपने work को यहाँ पे add कर लेंगे और अब यहाँ पे हमें double crochet से ही work करना है तीन chain मनाएंगे और इसके next वाली जो double crochet है उसमें एक double crochet बना लेंगे उसके बाद फिर एक chain बनाएंगे और थर्ड नमबर double crochet से बनाना स्टार्ट करेंगे एक double crochet एक chain एक double crochet एक chain बीच की जो 8 double crochet है उन सब में हमें एक एक chain का space देना है ठीक है हर double crochet के बाद आपको एक chain का space देना है टोटल 8 double crochet में हमें ऐसे ही करना है यह देखे सब में हमने एक एक double crochet एक chain बना ली अब end पे आ गए हैं एक chain बना लेंगे और last की जो 2 double crochet border वाली है इसमें लगातार 2 double crochet बनाएंगे एक बनाई और दूसरी बना ली बीच में कोई chain space नहीं देना है इसके बाद यहां पे दो chain का space देंगे दो chain के space के बाद वैसे ही पहली वाली में एक double crochet दूसरी वाली में एक double crochet और इसके बाद जो बीच की 8 double crochet है उसमें एक एक chain का space देते हुए बनाएंगे यहां एक chain बना लेंनी है और बीच में भी एक एक चेन बनाते जाना है अनों यहां आउत में ॑ जो नों सपक्रो ओगाδα- same process को ही repeat करेंगे और इस round को भी हमें पूरा ऐसे ही over करना है यहां मैंने दोनों round बना के ready कर लिया है और अब next round के लिए क्या करेंगे यह जो border वाली double crochet है इसमें as it is same ही बनेगा तो पहले तीन chain बना लेंगे और जो दूसरी वाली double crochet है इसमें एक double crochet यहां पर हमारे पास तीन double crochet हो गई है और एक chain बनाने के बाद यह वाला जो हमारा part है जो first chain space है दो double crochet के बाद इसे skip करेंगे बीच की जो 8 double crochet है यह हमारी 8 double crochet है यहां से first number start है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, ठीक है जो first number start है तो पहली और दूसरी double crochet के बीच में इसे add करेंगे 1, 2, 3, तीन chain मनाएंगे next वाले में add करेंगे फिर से 3 chain मनाएंगे next one में add करेंगे तो जो दोनों के बीच का जो chain space है न उसमें add करना है फिर से तीन चेन बनाएंगे, दो के बीच में जो एक चेन का स्पेस है, इसमें एड़ करेंगे, तीन चेन, दो के बीच में जो एक चेन का स्पेस है, इसमें एड़ करेंगे, फिर से तीन चेन बनाएंगे, एड़ करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच हो गए, टोटल छे ब बनाएंगे और एड करेंगे, ओके तो यह 8 के बीच में हमने एड किया है, यहां सिर्फ नमबर स्टार्ट है, तो 1,2,3,4,5,6,7,8, यहां पर 8 वां खतम है, तो इनके बीच में हमने एड किया है, टोटल 6 बार एड हुआ है, 1,2,3,4,5,6, 1 chain मनांगे और एक chain मना कि अब यह जो 2 double crochet बनी हुई है, इसमें 2 double crochet बना लेंगे, 1 और 2 ठीक है, एक chain का space देंगे, अगें जो next pattern है, इसमें same process को करेंगे, पहले 2 double crochet बना लेंगे, उसके बाद एक chain मनाएंगे, जो first यहाँ पे दो double crochet के बाद ये वाला जो space है इसे skip करेंगे पहली और दूसरी जो बीच के 8 double crochet है उसमें पहली और दूसरी के बीच में इसे add करेंगे और अब यहाँ से 3-3 chain बनाते हुए 6 बार add करेंगे तो same process को करना है जो हमने यहाँ किया है वैसे ही आपको दूसरे वाले pattern में भी करना है same process को repeat करते हुए इस round को भी ऐसे ही over करना है यहाँ यह round भी बनके ready हो चुका है और इसके बाद अब अपने work को 3rd number वाली chain से add करेंगे और यह जो fish pattern बन रहा है यह हमारा जो pattern है यह एक fish pattern है और इसमें हर बार इसके बीच में means यहाँ से जो दो डबा क्रोशा बनी होई है इसमें same ही work को आपको continue करना है तब तक जब तक यह fish pattern जो है वो यह यहाँ पे जो beach का जो part है जिसमें 3-3 chain करके add किया है यह एक ना हो जाए सिर्फ दो fish pattern के बीच में यह दिखेगा यह pattern है यह pattern है इसके बीच में यहाँ पे हमें design को change करना है तो अब इसके बाद के round से जैसे यह round number 3 है design का round number 4 के बाद जब मैं round number 5 आऊंगी न तो आपको इन दोनों के beach की design सिर्फ बताऊंगी क्योंकि इसका जो part होगा यह same ही होगा हर बार हर बार आपकी यह वाली जो loops हैं तीन-तीन chain के यह घटते जाएंगे जैसे इस बार 6 थे side के जो 2 double crochet है वह same ही रहेगी 3 chain बना ली उसके बाद वाली double crochet 2 double crochet बना ली ठीक है यह side वाली जो double crochet as a border चलेए यह same ही रहेगी एक chain बनाएंगे यह जो एक chain है इसमें work नहीं करना है इधर वाली 1 chain में कोई work नहीं करना है वर्क करना है आपको तीन चेन वाले लूप में, तो first तीन चेन के लूप में add करेंगे, फिर से तीन चेन मनाएंगे, second लूप में add करेंगे, और six number लूप में add करेंगे, अब आप इस बार देखेंगे यहाँ पर पांच लूप बनी हैं हमारे पास, एक, दो, तीन, चार, पां तो यहां एक यहां से स्टार्ट करेंगे तो एक दो तीन चार लूप बनके रेडी होंगे तो यह वाला जो पोश्ट पार्ट है यह हमारा सेम ही रहेगा end में एक चेन मनाएंगे और as a border जो दो डबाकरोश बनी हुई है इसमें दो डबाकरोश रही बना के रेडी कर लेंगे थेक हैं तो यह एक पैटन मन के यहाँ पे एक पैटन मन के रडी हो गया यह एक से दूसरे पैटन में जाना है तो अब यह जो बीच का डिजाइन है यही सिर्फ चेंज होगा हर बार यहाँ पे एक चेंज बनाएंगे बीच में एक चेंज की यहाँ पे स्पेस है दोनों पैटन के लूप है वहाँ लूप्स बनाएंगे सो हर बार आपको अब दो फिश पैटन के बीच में इस वाली डबाग रोशा को बनाना है चेंज पूरा बना लेती हूं और पहला फिश वाला भी बना लेती हूं फिर आपको बताती हूं कि दूस इसके बाद वाली राउंड में बीच म वो भी बना लिया है और अब दो पैटन के बीच में क्या बनेगा यह देखिए यह पहला पैटन है यह दूसरा पैटन है यहाँ पर एक डबा क्रोशा बनी हुई है बीच में एक चेंड बनाएंगे यह जो एक डबा क्रोशा बनाई थी इसमें एक डबा क्रोशा दो चेंड और इसी double crochet से एक और double crochet तो इस तरीके का एक triangle बनाके ready करना है हर दो pattern के बीच में बागी का process same वैसे ही होगा जो fish pattern बना है वो वैसे ही बनेगा दो double crochet बना लेनी है एक chain बना के जो 3 chain का loop बना हुआ है उससे 3-3 chain बनाना start करना है और इस round में अब चार बार तीन चेन का loop बनेगा तो यह दिखिए इस तरी से ही बन के ready होगा यहां से मैंने start किया है नया round जब भी आप round को end करेंगे न तो same pattern जो आप दो pattern के बीच में यहां पे बनाना start कर रहे हैं वो यहां पे end करने के बाद भी आपको बनाना है तो कि starting हमारी होती है fish की starting से इसलिए इन दोनों के pattern का जो बीच का part होता है उसमें भी same ही pattern बनेगा जो आपका पहले और दूसरे या दूसरे और तीसरे pattern के बीच में बन रहा है तो यह वाला जो triangle pattern है यह आपको end पे भी बनाना है same ऐसे ही पूरे round को over करेंगे उसके बादे fish pattern जो है वो बना के ready कर लेंगे फिर मैं बताती हूँ इन दोनों pattern के बीच में क्या होगी तो यहाँ यह वाला भी round बना के ready कर लिया है वो के end में भी इस तरह का triangle बनाना है और अब बनाएंगे round number 7 fish pattern बना के ready कर लिया है और बीच वाला जो pattern है इसमें बना लेनी पहले दो chain बनाएंगे यहाँ पे जो triangle बना हुआ है इसमें बना लेना है तीन double crochet दो chain सेम इसी triangle में तीन double crochet एक दो और तीन फिर से दो chain बनाएंगे और जो second fish pattern है सेम प्रोसेस को जो fish का border है उसमें border ही बनाएंगे दो double crochet और एक चेन बना के बीच का जो तीन chain का space है इसमें loops बनाते हुए ready करेंगे और इस बार सिर्फ तीन loop बनके ready होंगे तीन chain single crochet से add करेंगे फिर से तीन chain और single crochet से add करेंगे एक chain बनाएंगे और again border बनाएंगे सेम pattern को repeat करते हुए इस round को भी पूरा over करेंगे और round number 8 की fish पहली fish का pattern बना के ready कर लेंगे round number 7 में यहाँ पे दो loop बनेंगे आप fish में उसके बाद बीच में दो chain बनाएंगे और यहाँ के pattern में इसके पिछले वाले round में तीन double crochet, दो chain और तीन double crochet थी पहली double crochet के उपर एक double crochet बनाएंगे एक chain दूसरी के वी उपर एक double crochet फिर से एक chain तीसरी वाली को skip करेंगे और यह जो दो chain का space है इसमें बना लेंगे एक double crochet दो chain एक double crochet अगेन एक chain इधर से भी पहले skip करेंगे, दूसरी वाली में एक double crochet, एक chain, last वाली में भी एक double crochet, दो chain मनाएंगे, और second जो fifth pattern है, उसे बनाना स्टार्ट करेंगे, तो border बाला part जहां पे है, वहाँ पहले border बना लेंगे, और उसके बाद आगे का section मनाना स्टार्ट करेंगे, तो यह हो गया round number seven में आपका बीच वाला part जो दो pattern के बीच में बनेगा, सेम pattern को repeat करेंगे, और round को over करेंगे, तो यहां यह round में पूरा बनके ready हो चुका है, और अब इसके बाद, इसके next वाले round में भी आपको fish pattern पूरा बना के ready कर लेना है, और अब यहां पे हमारे पास सिर्फ एक loop ही बच बीच में एक chain का space है, एक double crochet यहां बनाएंगे, फिर से double crochet के उपर एक double crochet बनाएंगे, तीन हो गई, अगेन एक chain के space में एक double crochet बना लेंगे, और एक double crochet के उपर, टोटल पांच double crochet हो गई, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब यहां बीच में दो chain का space है, तो इसमें बना लेनी हमें 2 double crochet, 1 और 2, 2 double crochet, 2 chain और 2 double crochet, 1 और 2, बीच में 2 chain के space में आपको इस तरह से बनाना है, और अब इधर वाली जो 18 double crochet है उसमें भी same pattern को करेंगे, पहले 1 double crochet double crochet के उपर बनाएंगे, एक chain space में बनाएंगे, फिर से एक बना लेंगे double crochet के उपर, एक बनाएंगे chain space में और लास्ट में double crochet के उपर, ये हमारा बीच का pattern कुछ इस तरह से बनके रड़ी होगा, टूटल एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ double crochet इधर हैं और साथ इधर हैं, दो chain बनाएंगे, और अगेन fish pattern जैसे बनता है, वैसे ही बनेगा, तो यहाँ पे fish pattern के जो border वाली double crochet है, इसके उपर पहले दो double crochet बना लेंगे, एक और दो, एक chain बनाएंगे, एड़ करेंगे, तीन chain से लूप में एड़ करेंगे, सेम pattern को repeat करेंगे, और round को ऐसे ही over करेंगे, तो इस तरह से यह round बें पूरा over हो चुका है, और अब यहाँ पे अपने work को हमें add कर देना है, third number वाली chain से, एक loop बन चुका है, अब यह fish pattern जो है almost खतम हो चुका है, क्योंकि बीच की जो आपकी जाली है, वो अब एक पे आके, खतम हो गई है, अब यहाँ पे पहले, जो fish pattern का border है, इसे अभी ऐसे ही बनाना है, इस round में, दो double crochet बना ली, एक chain बनाएंगे, और यह जो एक loop है, हमारा तीन chain का जो loop बना है, इसमें single crochet से इस एक chain को add कर देंगे, फिर से एक chain मनाएंगे, और इधर वाला जो border है, दूसरे side वाला, उसमें दो double crochet बना लेंगे, तो यह दि चेन, और बीच वाला जो यह pattern है, इसमें पहली double crochet में, एक double crochet बनाएंगे, एक chain का space लेंगे, एक skip करेंगे, और तीसरी वाली में एक double crochet बनाएंगे, फिर से एक chain, एक skip करेंगे, फिफ नमबर वाली में, एक double crochet बना लेंगे, एक chain, एक skip करेंगे, और last means 7th नमबर वाली में, गये दो चेन का स्पेस है इसमें बना लेंगे एक डबबो क्ळोशा दो चेन और एक ओंप रहा है थेंगे दोशरे साइट के लिए एक किए ए स्टार्ट करेंगे एक डबब लास्ट वाली में एक डबा क्रोश्या फिर से एक चेन एक स्किप करेंगे और एक डबा क्रोश्या बनाएंगे एक चेन एक स्किप करेंगे और लास्ट वाली में एक डबा क्रोश्या बना लेंगे दो chain और fish pattern जैसे बनता है वैसे ही बनाएंगे, तो अभी जैसे मैंने आपको बताया, same वैसे ही बनेगा, तो दोनों border में, एक एक double crochet, एक chain, तीन chain के loop में, इस एक chain को add करेंगे, फिर से एक chain मनाएंगे, और जो border वाला दो double crochet है, उसमें double crochet बनाएंगे, same pattern को ही repeat करेंगे, और इ ऐसे ही over करेंगे, इस तरह से यह round भी over हो चुका है, work के end में, अब आपको fish pattern में क्या करना है, यह देखी गई है, यह fish pattern है, तो इसमें same वैसे ही work or add करेंगे, तीन chain मनाएंगे, पहली double crochet, border वाली दूसरी double crochet बनाएंगे, यह हो गई दो double crochet, बीच में यह अब बिल्कुल ही over ह हो चुका है, इसमें कोई work नहीं होगा, तो direct आपको आजाना है double crochet पे, जो दूसरे side का border है, दोनों में एक एक double crochet बना लेंगे, तो यह देखी है, यह हमारा जो fish pattern है, वो कुछ इस तरीके से दिखेगा, ठीक है, इसके बाद, same वैसे ही, दो chain बनाएंगे, और यह वाला जो pattern double crochet बन रहा है, यह ऐसे ही बनेगा, जैसे blocks बन रहे हैं, सेम वैसे ही बनेगा, एक double crochet, एक chain बनाएंगे, next वाली double crochet पे, एक double crochet बना लेंगे, फिर से एक chain, उसके बाद वाली double crochet में, एक double crochet, एक chain, तो जितनी भी double crochet है, सब के उपर, एक एक double crochet बनाएंगे, और बीच में एक एक chain का space देंगे, सब में ऐसे ही बना लेंगे, ये देखें बना लिया, एक, दो, तीन, चार, पांच डबाक्रोशा हो गई, एक chain मनाएंगे, और ये बीच वाला जो पार्ट है, जिसमें दो chain मनी हुई है, इसमें सेम वैसे ही, एक डबाक्रोशा, दो chain, और एक डबाक्रोशा बनाएंगे, ओके, अगेन, एक chain मनाएंगे, हर डबाक्रोशा के बाद एक chain का space देना है, सिर्फ बीच में आपको जो center वाला पार्ट है, उसी में आपको दो chain का space देना है, क्योंकि center में बनेगा एक double crochet, दो chain और एक double crochet, बाकी में आपको एक double crochet और एक chain मनाते हुए इसका जो दूसरा side है वो भी same वैसे ही complete करना है complete होने के बाद दो chain मनाएंगे, यह पूरा pattern जब complete हो जाएगा तो दो chain मनाएंगे और direct आ जाएंगे fish pattern पे, जिसमें सिर्फ अब आपको border में work करना है, बीच वाले part में कोई work नहीं करना है, दो double crochet, एक side की और दो double crochet, दूसरे side की same pattern को repeat करेंगे और इस round को पूरा ऐसे ही over करें इस तरीके से बनके ready होगा, इस round के बाद work के end में again अपने work को third number वाली chain से add करेंगे, तीन chain बनाएंगे as a double crochet, second number वाली double crochet में डालेंगे और इसे पूरा over नहीं करेंगे, ठीक है, एक बार में यह over किया है, दूसरा loop crochet hook में ही है, फिर third number वाली double crochet में डालेंगे, again crochet hook में ही रह एक साथ हमें over कर देना है, means ऐसा एक cluster बना लेना है, दो chain बनाएंगे, बाकी यह वाला जो design है, यह ऐसे ही बनेगा, जैसे इसे पिछले वाली round में मैंने बताया था, हर double crochet के उपर एक double crochet बनानी है आपको, और एक एक chain का space देना है, सेम ऐसे ही blocks बनाके ready करने है, और इस तरह cluster से बनाते हुए, यहाँ पर आ जाना है, बीच में जो space है, यहाँ पर एक double crochet है, दो chain और एक double crochet ही बनेगी, और ऐसे बनाते हुए, यहाँ तक आएंगे, तो यहाँ तक बनाके इसे ready कर लिया, यह पूरा pattern सेम वैसे ही बना लिया, और अब work के end में फिर से अब दूशरे face प बनाना है, चार double crochet है, तो उसमें एक एक बार over करेंगे, और एक loop crochet hook में ही रहेगा, जब चारो के उपर बना लेंगे, तो सारे loops को एक साथ over कर देंगे, दो chain बनाएंगे, और pattern जो बन रहा है pattern उसे वैसे ही बनाएंगे, same process को repeat करेंगे, और इस round को भी पूरा ऐसे ही over यह देखे गए, कुछ इस तरह से बन के हमारा ready होगा, इस तरह से यह भी round मेरा बन के ready हो चुका है, और अब बनाएंगे इसका last round, last round के लिए, यहाँ पर work को add करेंगे, add करने के बाद दो chain बनाएंगे, same इसी प्लेस से, 4 से 5 double crochet, छोटी से बड़ी बनाएंगे, एक ही जग double crochet बना ली है, और 4 double crochet बनाने के बाद, अब एक skip किया है, और next वाले में इसे add कर देंगे, फिर से same process को करेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार double crochet बना ली, एक skip करके, next वाली जो double crochet है, उसमें इसे add कर देंगे, again same process को करेंगे, तो इसी तरह से आपको इसमें पूरा बनाना है, दो, तीन, और चार, एक skip करेंगे, next one में add करेंगे, एक, दो, तीन, चार, again एक skip करेंगे, और यह जो बीज में दो chain का space है, इसमें एक chain में इसे add कर देंगे, यह देखें, एक side में में मेरा 4 बन के ready हुआ, यहां से start किया है, fish pattern से, 4 बने है, same वैसे ही, 4 अब इधर भी बनेंगे, start यहीं से करेंगे, दो chain बनाएंगे, और जिस chain पे add किया है, उसी chain पे 4 double crochet बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार, यहां से इस वाली को skip करेंगे, और next one में add करेंगे, यह देखें, यह हमारा कुछ इस तरह से बन के ready होगा, same process को ही आपको पूरे में repeat करना है, राउंड को over करते हुए, इस पूरे थाल पोस को complete करना है, तो मैं पूरा बना लेते हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि यह कैसे, इस तरह से पूरा border बन के ready हो चुका है, पूरे में मैंने same pattern को repeat किया है, जैसे आपको बताया, और अब यह पूरा थाल पोस बन के ready है,